जय हिंदू राष्ट्र। मैं बिल्कुल मानसिक रूप से बात करने के लिए तैयार नहीं था, मगर मित्रों का आग्रह थोड़ी सी चर्चा करता हूँ। चौदह, सोलह अगस्त 1946 को भारत भर में दंगे हुए। हमारी जानकारी में केवल कलकत्ता, नोआखाली है। भारत भर के इस्लामी क्षेत्रों में दंगे हुए थे। तीन दिन 16 से 18 अगस्त के बीच में कलकत्ता की सड़कों पर दस हज़ार हिंदू मार दिया गया। ये तीन लोगों का नेतृत्व था जिसने ये काम किया। गांधी, मैं इन तीनों को, मैं इन तीनों के बारे में बात करता हूँ। मोहम्मद अली जिन्ना इसका प्रेरक था, गांधी ने इसे कायदे आज़म कहा। सुहरावर्दी इसको शरीफ आदमी कह के गांधी अपने साथ लिए फिरा। जिन्ना ने तो किक आउट कर दिया था, इसका धंधा सारा कलकत्ता में था, अपने साथ लेकर घूमा। गांधी जिस दिन दिल्ली में भूख हड़ताल के लिए बैठा है, उससे एक दिन पहले सुहरावर्दी उससे मिलकर गया है। तीसरा मुजीबुर रहमान, जिसको भारत बंग बंधु नाम से जानता है, इन तीन लोगों ने ये सारे पाप कर्म किए थे। उन्होंने जो पत्रक बांटा था जिसके आधार पर ये सब काम हुआ, मैं उसकी कुछ पंक्तियाँ पढ़ता हूँ। भारत के सभी, हर मुस्लिम लीग के ऑफ़िस से ही बढ़ रहा था। भारत के सभी मुसलमानों को अपना जीवन पाकिस्तान के लिए समर्पित करना चाहिए। दूसरा, पाकिस्तान की स्थापना के साथ ही शेष भारत को भी जीत लेना चाहिए, और यह हुआ है। लाहौर में 9000 मुस्लिम लीग के, अमृतसर में मुस्लिम लीग के 9000 गार्ड थे। आज जो पंजाब है, इस तरह से पंजाब मत समझिए, पंजाब मुस्लिम बहुल क्षेत्र था। भयानक बुरा संघर्ष हुआ है। भारत की संपूर्ण जनता को इस्लाम में धर्मांतरित करना चाहिए। एक मुसलमान को पाँच हिंदुओं के बराबर अधिकार प्राप्त करना चाहिए। जब तक पाकिस्तान और भारतीय साम्राज्य नष्ट नहीं हो जाता, निम्नलिखित कदम उठाए जाने चाहिए। हिंदुओं के सभी कारखानों और दुकानों को जलाकर नष्ट कर देना चाहिए, लूट लेना चाहिए, लूटे हुए माल को लीग के कार्यालय को सौंप देना चाहिए, माल गनीमत। मुस्लिम लीग के सभी कार्यकर्ताओं को कानून व्यवस्था का उल्लंघन कर शस्त्र रखने चाहिए। ये गंभीर विषय है, ध्यान में रखिए। लीग में सम्मिलित होने से इनकार करने वाले सभी राष्ट्रवादी मुसलमानों को लीग के गुप्त कार्यकर्ताओं द्वारा मार दिया जाना चाहिए। हिंदुओं को शनै शनै मार मार समाप्त करने के साथ ही उनकी जनसंख्या को कम कर देना चाहिए, सभी मंदिरों को नष्ट कर देना चाहिए। गुपचुप ढंग से हर महीने कांग्रेस के एक नेता को मारते मारते जाना चाहिए।
मुस्लिम लीग के स्वयंसेवकों द्वारा 1946 दिसंबर तक डेट तय है। कराची, मुंबई, कलकत्ता, मद्रास, गोवा, विशाखापट्टनम को पैरालाइज कर देना चाहिए, यानी सिस्टम कोलैप्स कर दीजिए। स्थल सेना, नौसेना, राजकीय सेना और निजी सेनाओं में मुसलमान हिंदुओं के अधीन कार्य न करें। सभी शस्त्रों का वितरण मुंबई, कलकत्ता, दिल्ली, मद्रास, बेंगलोर, लाहौर, कराची स्थित मुस्लिम लीग की शाखाओं से किया जाएगा। बिल्कुल खुल्लम खुल्ला बात। हिंदुओं को नष्ट करने या उनको भारत से भगा देने के लिए मुस्लिम लीग के सभी वर्गों द्वारा अपने पास थोड़े हथियार, कम से कम जेब में एक चाकू ज़रूर रखा जाए। ये लिखित आदेश हैं और इसका संदर्भ जस्टिस खोसला की जो सन रेकनिंग उनकी बुक है, उसमें इसका विवरण है। ये विचारधारा आपको, मुझे, हमारे परिवार को, हमारे जीवन को नष्ट करना चाहती है। हम इससे अपने आप को बाहर निकालेंगे कि नहीं? निकालने के सिलसिले में क्या क्या हो सकता था और जो नहीं हुआ उस पर मैं बात करना चाहूँगा। ताज बेगम बहुत प्रसिद्ध कवित्री है। उनकी कविता मैं पढ़कर सुनाता हूँ। ये औरंगज़ेब की भतीजी थी। जेबुन्निसा बेगम और उनकी भतीजी ताज बेगम ने कृष्ण भक्ति की दीक्षा ली थी। सुनो दिल जानी मेरे दिल की कहानी तुम, दस्त ही बिकानी बदनामी भी सहूँगी मैं। देव पूजा ठानी में नमाज़ हूँ भुलानी, कह रही है। देव पूजा ठानी मैं नमाज़ हूँ बुलानी, तज कलमा कुरान सारे गुनन कहूँगी मैं। नंद के कुमार कुर्बान तेरी सूरत पे हूँ तो मुगलानी हिंदुआनी है रहूँगी मैं। मज़ेदार बात इसको जो ये कह रही है कि नंद के कुमार, मैं मुगलानी हूँ मगर मैं हिंदू बन के रहना चाहती हूँ। क्या हमने इसे हिंदू बनाया? रस खान मानुष हो तो वही रस खान बसों ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन, कि मेरा अगला जन्म हो और मनुष्य बनूं तो मैं ब्रज में ग्वालों के बीच में रहना चाहता हूँ। जो पशु हो तो कहा बस मेरो चरो नित नंद की धेनु मर अगर मैं पशु बनता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि नंद की गायों के बीच में चरूं। क्या इस रसखान की घर वापसी की थी? एक बड़ा महत्वपूर्ण कवि रहीम, उसको एक समस्या पूर्ति की पंक्ति दी जाती है। धूर धरत निज शीश पे कहो रहीम के ही काज, कि ये अपने सर पर धूल क्यों डाल रहा है?
रहीम पंक्ति लगाते हैं, जा रज मुनि पत्नी तरी वही ढूंढत गजराज। जिस अहिल्या जिसको स्पर्श करके तर गई, उसको गजराज हाथी ढूंढ रहा है। इस व्यक्ति की घर वापसी की थी। ये भक्ति मार्ग के लोग हैं जो इस वक्त तलवार खींचे खड़े हैं ना हनुमान चालीसा की तरफ़ से, मैं उनसे पूछता हूँ, किसी एक की घर वापसी की? अब छह पीढ़ी बाद वो अगर जमात इस्लाम का आदमी बन के पूरे इलाके को खराब करता है, जिम्मेदार कौन है? वो रास्ता दे रहा है, कह रहा है पुकारो, मैं आ रहा हूँ, मगर उसको हम लेते हैं क्या? उसकी जगह हम क्या करते हैं? हम उसका कान फूकते हैं, मंत्र मारते हैं उसको। उसको कहते हैं, तू वहाँ मंदिर के बाहर बैठ, तू मंदिर के शीश को देखकर ही तेरा तर जाएगा, तेरे मंदिर में आने की आवश्यकता नहीं है। अब ये बी एस फोर का मेंबर नहीं बनेगा तो क्या होगा? इसकी चिंता तो हमें करनी पड़ेगी। काल कौन सा है? अकबर का। क्या लिख रहे हैं महापुरुष? तू दयालु दीनी हो, तू दानी हो भिखारी, हो प्रसिद्ध पात की तू पाप पुंजारी। यानी तू दयालु है, हम दीन हैं। तू दानी है, हम भिखारी हैं। हम प्रसिद्ध पात की, हम पूरे पापी हैं। तू पाप पुंज, पाप समाप्त करने वाला है। अकबर का काल मंदिर ढह रहे हैं, हमारी बेटियाँ बिक रही हैं, तलवार खींचने का समय, भूषण बनने का समय या भक्ति मार्ग बन के पूछ हिलाने का समय। संघर्ष कौन करेगा? इनसे सवाल नहीं पूछेंगे तो आज पौरुष कहाँ से आ जाएगा? बदलाव तो करना पड़ेगा। जो विषबेल हमें मार रही है उससे अपने पैर, उससे पैर तो छुड़ाने पड़ेंगे, काटना तो पड़ेगा। जी रहीम, तुलसी जी, क्योंकि भक्ति का परिणाम क्या हो रहा है? समाज नपुंसक बन रहा है। भूषण को कोई कम कम कष्ट था, मगर प्रेरणा बना और ऐसा व्यक्ति बना कि छत्रसाल ने कंधा दिया उसकी पालकी को। समाज को पौरुषवान बनना पड़ेगा, कोई विकल्प नहीं है। और पौरुषवान बनने के रास्ते में जो जो आड़े आते हैं सबको ढेर करना पड़ेगा, ध्वस्त करना पड़ेगा, कोई विकल्प नहीं है। मैं जो सज्जन सबसे ज्यादा जिन्होंने विरोध किया इस कार्यक्रम का, ये देव और दानव, उन्नीस सौ, आप देखना चाहेंगे मैं दिखा दूँगा, क्योंकि ये बिलो the belt hit करना मुझे ठीक नहीं लगता। राष्ट्र के कार्य को जो कर रहा है, जैसा कर रहा है, जितना कर रहा है, उसको अपना समझ के। मगर 2011, 12, 13 पर ये पूर्ण साइट चलाते थे, आप चाहेंगे तो मैं दिखा दूँगा प्रमाण अभी आपको, नाम नहीं लूँगा, उचित नहीं है। जो अपना बचाव करने को उपस्थित नहीं उसके बारे में क्यों करना, जो वो कर रहे हैं वो मैं ही, वो मैं ही करूँ। <laughs> क्योंकि विरोध किस बात का? व्यक्तिगत रूप से कुछ है क्या? जो आप आग्रह कर रहे हैं, दबाव डाल रहे हैं, आखिर क्या कारण है? अफ़गानिस्तान क्यों मुसलमान बन गया? महमूद गजनवी का इतिहासकार लिखता है कि कुछ सौ लोग मुसलमान बने। आज हमारा नाम लेवा पानी दवा नहीं बचा। सारा क्षेत्र मंदिरों से भरा हुआ है। सारे क्षेत्र में बौद्ध विहार हैं। सब नष्ट हो गया। हम अफ़गानिस्तान से निकले, पेशावर में आके बस गए, लाहौर में आकर बस गए, कराची में आकर बस गए। लाहौर कराची का क्या हल हुआ? अभी पुस्तक समाप्त हो गई, बड़ी समस्या है, इन्होंने सत्तर अस्सी किताबें भेजी, वो सारी हेराम निकल गई हैं। हेराम ऐतिहासिक दस्तावेज़ है। इस किताब को पढ़िए। ये भगवती सरस्वती ही किसी के जिब्बा पर विराजे तो ऐसा काम होता है। प्रखर श्रीवास्तव के कद से दस गुना बड़ा काम हुआ है। पूरा एक मतलब इतिहासकार भी ऐसा काम करें तो उनको समय लगेगा, अद्भुत काम। कैसे हमारे साथ क्या क्या हुआ है, आप इसको पढ़िए। कैसे कैसे ये सारी चीज़ें होती रहीं और हम अनभिज्ञ हैं, हमको नहीं बताया गया। ठीक बात है, नहीं बताया गया, मगर अब ये सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। तो मैं जिनकी बात कर रहा था, देव और दानवों की, पोर्न साइट चलाते थे, यानी ये कामसूत्र से होते हुए हम आजीवन ब्रह्मचारी हनुमान जी तक आए हैं। मज़ेदार लोग हैं, करिए। मैं अगले महीने अमेरिका जा रहा हूँ। अमेरिका के अपने बंधुओं से सहयोग चाहिए मुझे। पूरी प्रामाणिकता से एक एक पैसे का हिसाब देंगे, ये पक्का। धर्मांश के लिए, न्याय मंच के लिए, हम दोनों का ही काम। न्याय मंच है क्या? मैं इस पर थोड़ी सी जानकारी आपको, मैंने बीच में बात की कि हम लोगों ने एकत्र किया धन, उसका काम किया। लक्ष्य क्या है कि प्रत्येक ऐसा व्यक्ति जिसने धर्म के लिए पौरुष प्रकट किया, हम बात करते हैं सोशल मीडिया पे, मैं ही नहीं और सब पचासों लोग, आदमी के अंदर एक तेजस्विता आती है, हमारे जीवन मूल्यों का उल्लंघन होता वो देखता है। कोई गाड़ी दिखाई देती है, रेड लाइट पे रुकती है, बदबू आ रही है, ब्लड टपक रहा है, देखता है उसमें गायें कटी हुई हैं, एकदम से सामने रोक लेता है। कानून ये कहता है उसे थाने जाना चाहिए, दरोगा मौजूद नहीं है, पुलिस वाले मौजूद नहीं है, वगैरह वगैरह कोई बात। अगर हैं तो उनका सिस्टम चल रहा है, बना हुआ है कि वो उस क्षेत्र से गाड़ी पास होने के लिए कुछ पैसा वैसा लेते हैं, उसका खून खौल जाता है। मेरा परिवार, आपका परिवार, आपकी बिटिया के साथ, पत्नी के साथ को बदतमीजी करता है। कानून ये कहता है हमें दरोगा को बुला के लाना चाहिए, यानी जब तक दरोगा को हम लेके आए वो जो चाहे करता रहे। हम क्या करते हैं, उसकी धुनाई करते हैं।
मैंने कई बार ये मित्रों से प्रश्न पूछा है कि आपकी पत्नी के साथ, आपकी बिटिया के साथ, आपकी बहन के साथ, आपकी माँ के साथ कोई अशिष्टता करता है तो आप क्या करेंगे? मेरे अपने परिवार के लोग, परिवार से मतलब मैं जिस शायरी मैं, मैंने बहुत सारे बच्चे ट्रेन किए हैं उनमें से एक है मेरी पहलौटी की औलाद, मेरा पहला शागिर्द। सर लड़ जाएँगे। मैंने कहा वो दस पाँच चार हुए, बोले तब भी लड़ेंगे। तो भारत माता के लिए, धर्म के मूल्यों के लिए लड़ने के लिए क्या रूस से आएँगे, लंदन से आएँगे लोग, जर्मनी से आएँगे? ये हमारा काम नहीं है, ये सरकार का काम है, ये राज्य का काम है। तो कानून तो हाथ में लेना पड़ेगा। कानून हमेशा तब लागू होता है जब घटना घट जाती है। घटना घटते समय तो पराक्रम हम ही को करना पड़ेगा, कोई और विकल्प नहीं है। तो ऐसा प्रत्येक व्यक्ति अकेला नहीं छूटेगा, उसके और उसका नियम है, उसके तरीके हैं। आपको ध्यान होगा अभी दो साल पहले मोहनलालगंज लखनऊ का सोनू और गोलू पर आरोप लगा कि उनकी बहन के साथ कोई व्यक्ति बदतमीजी करता था। खटिक थे शायद वो लड़के या फिर वाल्मीकि थे, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं, शायद वाल्मीकि, हाँ वाल्मीकि। तो उसमें जो छोटा था उसने कोई शस्त्र निकाला और वध कर दिया। सेशन में मुकदमा जाएगा, हाई कोर्ट में मुकदमा जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा जाएगा, यानी कम से कम पंद्रह बीस साल मुकदमा चलने वाला है। हम जज बन गए। बिल्कुल नहीं, मेरी बात लाइव नहीं जाए, क्या मतलब? उसको हमारे साथी को लगा कि ये लाइव जा रहा है, तो ये तो हमारा जीवन है, हम तो रोज का ये काम करते हैं, इसमें छिपने की क्या बात है। मगर उसकी चिंता जायज है, चूँकि संस्कार ये है। आफताब जो श्रद्धा के छत्तीस टुकड़े कर देता है, उसका मुकदमा हम लड़ेंगे, ये अखबार की न्यूज बनती है। जमीयत उलेमा हिंद का आदमी ये कहता है, किसी को कोई अंतर नहीं पड़ता, तो न्याय मंच लड़ेगा तो क्या दिक्कत है, और दिक्कत होगी तो फेस करेंगे, क्या परेशानी है इसमें। तो धर्म है और धर्म का उल्लंघन तो किया नहीं जा सकता, इसे छोड़ा नहीं जा सकता। यही कार्य है, एक पहला लक्ष्य। दूसरा, शुद्धियों की जो हम बात करते हैं, आप सब यहाँ से निकले अगले दस दिन में कम से कम सौ लोगों तक ये विचार पहुंचाएँ कि प्रत्येक व्यक्ति को दो लोगों की घर वापसी शुद्धि समाप्त करना, जैसे होमलेच हटाने हैं। ये लहरें क्रिएट करनी है हमको।
ज़िंदगी का लक्ष्य बना लीजिए, धन, आपका वैभव, आपका पौरुष, आपकी क्षमता, जो कुछ है, इस काम को करना ही है। अगर हम नहीं करेंगे तो वही होगा जो लाहौर में हुआ, वही होगा जो कराची में हुआ। पंजाब का जो बड़ा राजा है, अंतिम, रणजीत सिंह, जिनका राज्य अफ़गानिस्तान तक पहली बार अफ़गानिस्तान ने पलट के मार लगाई तबीयत से। चार शर्तें तय हुई थी पठानों से। पहली शर्त थी, सोमनाथ के मंदिर के दरवाजे लौटाओ। मस्जिद में लगे हुए थे, उखाड़ के लाए गए। 600 साढ़े छह सौ साल का अंतर है दोनों घटनाओं में। सोमनाथ के दरवाजे याद थे, आँखों में सपना था कि बदला लेंगे, छोड़ेंगे नहीं। 700 साल बाद बदला लेंगे लेंगे ज़रूर। हमारा मान मर्दन हुआ है, माथे पे काली लगी है, ये काले पहुँच के तुम्हारे लगाएँगे। ये धर्म है। इस कार्य को और ऐसे तेजस्वी व्यक्ति के मन में ये बात नहीं आई। पूरा पंजाब, उधर का पंजाब, इधर का पंजाब, हरियाणा, हिमाचल का आधे से ज़्यादा हिस्सा, पेप्सू स्टेट्स, ये सब उसका राज्य था। वो घोषणा कर दे, अगले एक महीने में मेरे राज्य का प्रत्येक म्लेच्छ या तो शुद्ध हो जाए, हिंदू बन जाए, या मेरा राज्य छोड़ दे, अन्यथा दंडित करूँगा। और इसको एग्जीक्यूट कर देता। तो क्या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान बनता? समस्या यही है कि हमसे टूटकर हमारे से भ्रष्ट हुए लोगों ने हमारे साथ रहना स्वीकार नहीं किया। उसकी जड़ कुरान में है, हदीस में है। जो काफिरों को वाजिबुल कत्ल मानती है, जो काफिरों के साथ सह अस्तित्व स्वीकार नहीं करती, जिसका टूल गांधी था। आप इस किताब को पढ़ेंगे, आपको समझ में आएगा ये सारा विषय। हमारे साथ जो कुछ हुआ है उसका कारण यह है कि हमारे पास नेतृत्व की खराबी थी, मगर अब हम उसे दोष नहीं दे सकते, चूँकि हमारे पास सोशल मीडिया नेतृत्व है। लक्ष्य समझ लीजिए, हिंदुओं से यह कहना कि हिंदू संगठित नहीं है, फालतू की बात है। अपना संगठन चलाना, अपने पैसे इकट्ठा करना, ये वो सब सारी बातें, नो। जितने मुसलमान संगठित हैं उतने हम भी हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है। लक्ष्य देख लीजिए, और इसका हल ये लोग निकालते हैं। कल सुशील पंडित जी कह रहे थे, मैं उनसे थोड़ा सा असहमत हूँ। एक ही विचार प्रवाह के लोग हैं हम, दोनों संघ से निकले लोग हैं, दोनों ही संघ से उतने दूर हैं जितने वो उतने ही मैं हूँ, और उतने ही साथ भी हैं। मगर मेरा एक सोचना है कि ये कहना कि राज्य ये करे, नहीं कर रहा, प्रधानमंत्री ये काम कर दे, राष्ट्रपति ये काम कर दे, सुप्रीम कोर्ट फलाना नियम बना दे, राज्य व्यवस्था जो एक डीएसपी के लेवल का काम शाहीन बाग से निपट नहीं सकती, वो इतने बड़े काम कर देगी।
कैसे पॉसिबल है? कानून बना दिया, जनसंख्या नियंत्रण, ठीक है, जो व्यक्ति दो बच्चे से ज़्यादा पैदा करेगा, वो गुनाहगार होगा। क्या कर लेंगे उसका? ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल कर देंगे, पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे, राशन कार्ड कैंसिल कर देंगे, बैंक अकाउंट कैंसिल कर देंगे, जीवन के अधिकार समाप्त कर देंगे, वोटिंग राइट समाप्त कर देंगे। सुझाव देते हैं लोग, वोटिंग राइट समाप्त कर दिए जाए। अबे करेगा कौन? मैंने करनी है वोटिंग राइट समाप्त। जिस सिस्टम ने ये बनाया वो तो सिस्टम धर्मनिरपेक्ष है। तो इस समस्या के समाधान का जो अनिवार्य कार्य है वो ये है कि जो काम मैं कर सकता हूं, क्योंकि मेरे हाथ में राष्ट्रपति नहीं है, प्रधानमंत्री नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस नहीं है, मेरे हाथ में केवल मैं हूं। ऐसे ही आपके हाथ में आप हैं। हमारे पूरी तरह से दृढ़ता से प्रयास करने से ही बात बनेगी, हम ही को करना होगा। और ध्यान रहे, 712 ईस्वी में जब आक्रमण सफल हुआ था मोहम्मद बिन कासिम का भारत पर, सिंध पर जो आक्रमण हुआ था, उससे पहले चौदह आक्रमण असफल हुए थे, काट के डाल दिए गए थे सारे, लगातार आते रहे। पंद्रहवें आक्रमण में सफल हुए। चचनामा जो एक पुस्तक आई है बाहर, मोपला 1921, उसी के अनुवादक ने चचनामा भी लिखी है। आजकल में कुछ महीने पंद्रह, इस किताब को लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण किताब है। मोपला पता लगना चाहिए कि हमारे साथ हुआ क्या है, हमें पता ही नहीं है उन्नीस सौ इक्कीस में क्या गुजरी है। चचनामा में उसका विवरण है, मंदिर ढा दिए गए, आचार्यों को मारा गया, गौ कशी की गई, अजानें दी गई, नमाज पढ़ी जा रही है, इसके लिखित उल्लेख हैं। पंद्रहवें आक्रमण में वो सफल हुए। भारत में कोई उनका सहायक नहीं था, कोई मदद करने वाला नहीं था। आज ये स्थिति है कि भारत से इतने बड़े हिस्से पाकिस्तान ले लिया, बांग्लादेश ले लिया, अफगानिस्तान ले लिया, हमारे सांस्कृतिक एकता के केंद्र इंडोनेशिया चला गया, मलेशिया चला गया, हमारी स्थिति। और हमको लगता है कि हम नहीं कर सकते। 110 करोड़ का राष्ट्र, वो उनके पास एक नहीं था, हमारे पास 110 करोड़ की पूंजी है। इसमें से 10 करोड़ लोग केवल ये लक्ष्य ले लें, आंखों में सपना आ जाए कि हम दो दो लोगों को शुद्ध करेंगे। कितनी दिन की है ये समस्या, मगर ये करनी पड़ेगी। मैं आज एक मित्र से बात कर रहा था, 100 सूरज से जो किरण रोशनी आती है उसे साढ़े सात आठ मिनट कुछ ऐसा लगते हैं। एक लाख चौहत्तर हजार छिहत्तर हजार ऐसे पौने दो लाख के आसपास किलोमीटर एक मिनट में प्रकाश सफर करता है। कुछ कम ज्यादा होगा। मैं विज्ञान का विद्यार्थी नहीं हूं, मतलब पढ़ा लिखा ही नहीं हूं ऐसा माने। हाँ, सौ प्रकाश वर्ष का सफ़र, सौ मील का सफ़र, दस गज का सफ़र सदैव पहले कदम से शुरू होता है। पहला कदम रखिए, हर दूरी नापेंगे, हर जगह लांगेंगे, गाँव में, घरों में, मोहल्लों में फैल जाइए, लक्ष्य देखिए कि ये शिकार बनाना, इसको घर लाना है। और लात मार के नहीं आएगा, प्यार से आएगा, शुरुआती दौर पे। इस काम को करना ही करना है। इस काम को करने के लिए मैं अमेरिका के मेरे मित्रों, आपको और आप सबसे भी कहूँगा, हमको बड़े सहयोग की आवश्यकता है। धन चाहिए, मगर आपका धन पूरी प्रामाणिकता से राष्ट्र के कार्य में ही लगेगा। एक पैसा मेरा निजी नहीं होगा, ये पक्का आश्वस्ति, पूरी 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 पक्की आश्वस्ति। थोड़ा समय और इससे मिलेगा क्या? मिल तो जो सर्वोत्तम था वो हो चुका। ये घटना मैं आपको बताना चाहूँगा, ये शेयर करना चाहूँगा। सात आठ साल पहले की बात है, फेसबुक का जमाना था, मैसेंजर पर या किसी पर कोई सिस्टम था, उससे फोन आया। सात्यकी सावरकर मेरी फ्रेंड लिस्ट में थे, सावरकर जी के पोते में मिला कभी नहीं था। उन्होंने कहा आपसे अन्ना या कुछ ऐसा नाम लिया, बड़े भाई को जो मराठी में कहते हैं वो बात करेंगे, कुछ जो भी था। मैंने फोन उठा लिया, बात, बात कराइए। उधर से आवाज आई, मैं अजिंक्य गोडसे बोल रहा हूं। मैं जानता नहीं था। जी कहिए। बोले मैं गोपाल गोडसे जी का पोता हूं, हमने आपका चयन इस वर्ष के नाथुराम गोडसे पुरस्कार के लिए किया है। और मेरे भल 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 आँसू बहने लगे, मेरा गला रुंध गया। आप आ सकेंगे? मैं बोल ही नहीं पाया। दो मिनट बाद मेरी गला मैंने संभाला। मैंने कहा आपके पास आना तो तीर्थ यात्रा है, गंगा स्नान जैसा पुण्य कार्य है। तो जो सर्वोत्तम मिलना था मिल चुका, अब इससे बड़ी कोई चीज नहीं है। आराध्य के चरणों में सर रख लिया। मैंने अपनी पत्नी को बताया, उसने भी कहा कि मैं भी चलूंगी, मेरी स्वर्गीय पत्नी। तो मैंने उनसे कहा कि नहीं, ठीक नहीं होगा, निर्धन लोग हैं। उसका कारण था कि मैंने तीन वीडियो गोपाल गोडसे जी की पत्नी के यूट्यूब पर हैं, मैंने देखे थे। बड़ा दयनीय से कपड़े, जिस कमरे में इंटरव्यू लिया जा रहा है उसकी दीवारें बता रही हैं बीस साल से पेंट नहीं हुआ, पर्दा भी फटा हुआ है। मैंने कहा हम दो जाएंगे, मैं उससे कैसे कहूँ कि आप फाइव स्टार में इंतजाम करिए, मेरी बीवी की तो आपत्ति ही है, उसके ठहरने डूज डोंट्स मेरे सब क्लियर थे। मैंने मना कर दिया। उसकी घटना बताता हूँ उस इंटरव्यू की।
गोपाल गोडसे जी की पत्नी से पत्रकार ने प्रश्न पूछा कि आपको कब पता लगा ये कि ये काम होना है, यानी गांधी को एग्जीक्यूट करेंगे, मारेंगे, ये कब पता लगा? तो उन्होंने कहा मुझे लगभग ढाई महीने पहले मालूम था कि ये होगा। उन्होंने कहा फिर आपने क्या सोचा? बोले सोचना क्या, एक मैंने बस ये था कि एक सैनिक की पत्नी की तरह जीवन जीना पड़ेगा। ये सैनिक नहीं है जो ये बात करें। तो उसने पूछा आपका आश्रय क्या था, यानी आपकी सपोर्ट क्या थी? उनका मेरी मेरी दो बेटियाँ थीं। तो मन को समाधान हुआ कि कम से कम कुछ तो है। उसने अगला प्रश्न पूछा बच्चे कितने बड़े थे? बोले एक आठ महीने की, एक दो साल की। आठ महीने और दो साल की बच्ची की माँ कह रही है कि सैनिक की पत्नी की तरह जीवन जीना पड़ेगा। क्या मानसिकता थी। जो प्रखर ने अंतिम चैप्टर लिखा है, मैं उसे तीन दिन पहले मैंने समाप्त किया है। मैं बिलख बिलख के रोया हूँ। क्या लोग थे जिन्होंने इस काम को किया। उन्हें मालूम था हम बचेंगे नहीं, इनका कोई व्यक्तिगत लेना देना नहीं था। गांधी इनकी बहन बेटी के साथ ब्रह्मचर्य के प्रयोग नहीं कर रहा था, कोई जमीन नहीं दाबी थी, पैसे नहीं मारे थे। ये निकले किस लिए? उसी लिए जिसके लिए मराठे निकले थे कि पानीपत लड़ना है, अटक से कटक तक भगवत ध्वज रखेंगे, ध्वज की शान नहीं डूबने देंगे। है। अब मजेदार बात, मैंने तय कहा, मैंने उनसे कहा कि मैं ठहरने की अपनी व्यवस्था स्वयं कर लूँगा, आप उसकी चिंता मत करें, आने का भी मैं कर रहा हूँ। बोले नहीं, ठहरने की व्यवस्था तो हम करेंगे। ठीक है, करिए। फ्लाइट से मैं उतरा, एक गाड़ी लेने आई, मुझे कार्यालय ले गए। मैं सौभाग्यशाली हूँ कि मैंने उस गीता का स्पर्श किया जो पूज्य नाथुराम गोडसे जी ने फांसी पर चढ़ते समय हाथ में पकड़ी थी। वो वस्त्र जो उन्होंने गांधीवध के समय पहने थे, उसको स्पर्श किया है मैंने, उन अस्थियों को नमन किया है जो प्रतीक्षा कर रही हैं सिंधु नदी कब भगवत ध्वज के तले, यानी हिंदुओं के वर्चस्व के तले वापस भारत में लौटेगी। भारत अखंड होगा। यह अखंड कैसे होगा? जब ये सबकी घर वापसी होगी। एकमात्र हल यही है। खैर, ये करने के बाद उन्होंने कहा खाना खाने चलते हैं। दोपहर का खाना तो मैंने उसी मानसिकता से कहा हाँ होटल में ले जाएँगे, घर पे खाएँगे। नीचे उतरे, क्लासिक मर्सिडीज, मैंने पीछे पैंसठ लाख की गाड़ी, तब मालूम पड़ा हंड्रेड करोड़ में आ गए हैं वो लोग। राष्ट्र ने इतना सम्मान दिया है। एक मजेदार चीज, तो जो मुझे सर्वोत्तम मिलना था वो मिल चुका है। पूज्य नाथुराम गोडसे पुरस्कार, इससे बड़ा एक सामान्य व्यक्ति को, मेरे जैसे बहुत ही सामान्य व्यक्ति हूँ, कुछ भी विशेष नहीं है, मगर यह है राष्ट्र प्रेम करता है, बहुत सम्मान मिलता है, बहुत सम्मान मिलता है। अगाध प्रेम, आप सब बैठे हैं और हज़ारों लोग सुनते हैं, लाखों लोग तक हम पहुँचते हैं। राष्ट्र की कृपा है, अनुकंपा है उसकी। तो राष्ट्र जब जूते मारेगा तो वो भी तो मारेगा, ठीक है। कोई विरोध करता है तो वो भी सिर माथे, कोई कोई समस्या नहीं। कुल मिलाकर तीन लक्ष्य लेकर उठे। जैसे होगा दो लोगों की घर वापसी करनी ही करनी है, शुद्धि करनी ही करनी, उसका पूरा प्रोसीजर दिया आपको। टेलीफोन नंबर्स हैं, धन की कमी पड़े तो बताइएगा, पराक्रम की कमी पड़े तो बताइएगा, जो कुछ चाहिए होगा सब कुछ करेंगे, मगर इनिशिएट कीजिए, लोगों से बात कीजिए। हमारी कॉलोनी में कोई मुसलमान आ गया तो उस इलाके से घर छोड़ के चले गए, नहीं इसको तो अपने घर में लाएँगे वापस, इसकी शुद्धि करनी है, ये हमारे बीच में आया है तो ये हमारा होना चाहिए। इसके लिए उसकी पत्नी से बात, उससे बात, उसके बच्चे से बात, उस पर घर वापसी का दबाव, जो जो जैसे जैसे कर सके। ये नहीं करेंगे तो बात नहीं बनने वाली, समस्या खड़ी हो जाएगी। जिस लाहौर में हमारे पूर्वज थे, लाहौर में रणजीत सिंह जी की हवेली है, आज भी है। उनके जो मंत्री थे उनकी हवेली आज भी हैं, उनके वंश के लोग आज भी हैं, सब मुसलमान बन गए। काश रणजीत सिंह जी ने उस समय के लोग निपटा दिए होते तो ये दिन नहीं देखने पड़ते। समस्या का एकमात्र समाधान घर वापसी, और कोई समाधान नहीं, कोई तरीका नहीं, कोई ढंग नहीं। इसके लिए जो कोई कार्य कर रहा है इसमें समस्या आएगी, आसान काम नहीं है, जूझना पड़ेगा, मगर उस जूझने की मानसिकता के साथ आगे बढ़िए, अन्यथा पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद राष्ट्र का भविष्य, यानी आपके बेटे, आपकी बेटी, मेरी पोती, मेरे पोते, मेरे पोते का जीवन, मेरी पुत्र वधु का जीवन संकट में है। इस सीधी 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 आँखों में डाले समस्या हमारे आ रही है, इसे निपटाना ही पड़ेगा, इसका कोई विकल्प नहीं, और बहुत कठिन नहीं है। अफगानिस्तान के जो तालिबान लीडर हैं वो गर्व से कहते हैं कि हमारे पूर्वज गुजर थे, जाट थे। क्यों कह रहे हैं? तारिक जमील जैसा परले सिरे का सुअर, वो कहता है कि पृथ्वीराज चौहान के वंश के लोग हैं। क्यों? क्योंकि जिस परंपरा में उससे बड़ी परंपरा लगती है उसको पृथ्वीराज चौहान की, तो उस परंपरा से जोड़ने की बात कीजिए ना।
ये पूरी बेल्ट मेरठ के आसपास की मुस्लिम त्यागियों से भरी हुई है, मुस्लिम जाटों से भरी हुई है, मुस्लिम गुजरों से भरी हुई है। यहाँ जो साठा चौरासी है, साठ गाँव हैं सिसोदियों के, चौरासी गाँव हैं चौराहों चौहानों के, इसमें से तीन गाँव, ढाई के समझ लीजिए, गाँव मुस्लिम हो चुके हैं। पच्चीस साल पहले महाराणा आए थे चित्तौड़ के, बुढ़े मुसलमान उनके पैरों में सर रख के बिलक बिलक के रोए, राणा जी घर ले आई है, वापसी कर दीजिए, शुद्धि कर दीजिए। तैयार हो गए, लगभग तैयार थे, मगर ये था रोटी बेटी का क्या होगा, उन्हें क्या समस्या है, ढाई गाँव मुसलमान बन गया, सारे दल उनके तलवे चाटते हैं, वो हिंदू क्यों बन जाएँ? इस ललक के कारण ना कि वो ठाकुर बनना चाहते हैं, वापस राजपूत बनना चाहते हैं, राजपूत, और वो कह रहे थे कि लड़की ले लीजिए, दीजिए मत, बाद में करेंगे, ले लीजिए, उसके लिए भी राजी नहीं है। आपस में आज भी करते हो, कल भी कर लेना, तो मुसलमान से हिंदू बनी क्यों जाएँ, उनको क्या मिलने वाला है? इसका ध्यान तो करना पड़ेगा। अपना शुद्ध रक्त कोई समझता है तो गधा है। तेरह सौ वर्ष पहले इस देश पर आक्रमण हुआ है, लाखों लोगों के सैन्य घूमते फिरे, इनके साथ पत्नियाँ नहीं थीं। किसका रक्त शुद्ध है, कौन सा रक्त शुद्ध है, किस गलतफहमी में हो? ये सारी बातें फिजूल की हैं। हम प्रत्येक जाति के, प्रत्येक वर्ण के सब लोग केवल हिंदू हैं, और जो बाहर से आएँगे इनको भी संभालेंगे। सबसे बड़ा जो शब्दकोश है वो अंग्रेजी भाषा का है। हर साल लगभग सात लाख शब्द विभिन्न भाषाओं से वो जोड़ता है, पढ़ता जा रहा है। हमारी भाषा हिंदी पवित्र है, एक भी शब्द हम उर्दू से नहीं लेंगे, मतलब कुल मिलाकर फिर उतनी ही रह जाओगे। बर्फ है हम, अगर और नहीं जमाएँगे तो पिघल जाएगी। इसको बढ़ाना पड़ेगा, इसका कोई विकल्प नहीं है। संघर्ष होगा, इस समस्या से लोहा लेना है। आपके पास लोहा है? सवाल पूछिए, यह आवश्यक काम है, इसकी व्यवस्था कीजिए। और तीसरी, जो इस कार्य में लगा है, जितनी मेहनत कर रहा है, उसके साथ सबसे सरल काम, आसान काम आर्थिक सेवा है। आर्थिक सहायता उसकी कीजिए। संगठन है तो संगठन, व्यक्ति है तो व्यक्ति। चेक कर लीजिए, आपको पूरा अधिकार है पता करने का।
कीर्तन थोड़ी देर बात कर लें। <laughs> तो कुल मिलाकर ये तीन लक्ष्य, दो लोगों की शुद्धि, लोहे की व्यवस्था और जो पौरुषवान योद्धा हमारा फंस गया, जिसे अभी उन्होंने बताया। पाँच लोगों पर आरोप लगाया है कि उन्होंने दो घोषित गौ तस्कर, फरार अपराधी उनका जलाकर वध कर दिया। तुरंत हम जज बन गए, हमने तय कर लिया कि ये पापी हैं। हमारी क्या, हमें क्या अधिकार है? हम उसके साथ क्यों नहीं खड़े होंगे? ओमेंद्र जी ने बताया, नया मंच के पास थोड़े से पैसे थे, हम लोगों ने एक एक लाख रुपए दिया। इसमें हम शर्मिंदा नहीं है। कोई मुकदमा चलता है, चले। किसी तरह की कोई आपत्ति आती आए। अधिकतम क्या होगा, मरी तो जाऊँगा। बासठ वर्ष का हूँ। नहीं मरूँगा आज तो दस साल, बारह साल। प्रभु राम नहीं रहे, कृष्ण नहीं रहे, हम चक्रवर्ती सम्राट हैं, इसकी चिंता करें। अगले जन्म लेंगे, फिर आएँगे, फिर धर्म की सेवा करेंगे। यह तो अनवरत चलने वाला काम है। ये सपना हम सबकी आँखों में आना चाहिए। आप कृपया कृपया मेरा मार्गदर्शन मत करें। पहले आप सबके इंटरव्यू ले रहे थे, फिर मुझसे कह रहे थे मैं इंटरव्यू दूँ। कृपया शांत बैठिए, मुझे गाइड मत करिए। बड़ी कृपा आपकी कि मेरे अज्ञान की घाटी भरने में जुटे हैं आप, मगर मेरे ख्याल से और इतनी गहरी नहीं रही है। <laughs> पूरी तेजस्विता के साथ इस संकल्प लेकर उठिए। परमात्मा आप पर कृपा करें, आप सब यशस्वी हों, राष्ट्र का गौरव बने, दो दो लोगों की शुद्धि करें। जय हिंदू राष्ट्र।
लाइव एक बार बंद कर देना। लाइव बंद कर दो।